नमस्कार किसान साथियों, अगर आप भी sabji ki kheti काफी वर्षों से करते आ रहे हैं और आपको sabji ki kheti में फायदा कम और नुकसान ज्यादातर होता ही रहता है, तो इस वीडियो को पूरा देखें और आपके मन में जो भी डाउट हो, कंफ्यूजन हो, आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। जरूरत पड़ी तो हम लाइव भी आएंगे आप लोगों के सवालों का जवाब देने के लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को एक एकड़ का एक ऐसा टॉप कृषि मॉडल के बारे में जानकारी देने वाले हैं, जिसके तहत यदि आप लोग नवंबर दिसंबर महीने में मेरे द्वारा बताई गई इन छह सब्जी वर्गीय फसलों में से किन्हीं चार सब्जी वर्गीय फसलों की बिजाई करते हैं तो अलग-अलग फसलों के हिसाब से 10 से बारह हजार रुपए की लागत लगाकर 3 से 4 लाख रुपए तक का इनकम जनरेट कर सकते हैं। अब कैसे कर सकते हैं, यही जानकारी आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को देने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप लोगों को वीडियो की जानकारी अच्छी लगती है तो अपने साथ के जरूरतमंद किसान भाइयों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। अब इन सब्जी वर्गीय फसलों की बिजाई करने से पहले आप लोगों को अपने खेत का अच्छी तरीके से तैयारी कर लेना है। तैयारी करने के बाद जो एक एकड़ का आपका खेत है उसे दो भागों में बांट लेना है। अब आपका एक एकड़ खेत में ही दो प्लॉट हो गए आधा आधा एकड़ का। अब इन दोनों ही प्लॉटों में चार अलग-अलग सब्जी वर्गीय फसलों की बिजाई करेंगे, जिससे किसी कारणवश अगर एक दो फसलें खराब भी हो जाती है, इनका उत्पादन या कम मंडी भाव भी देखने को मिलता है, तो बाकी की दो फसलों से हम अच्छा उत्पादन लेकर, अच्छा मंडी भाव लेकर खेती में हुए नुकसान को हम प्रॉफिट में बदल सकते हैं। तो आप लोगों को भाग एक में जो है नवंबर या दिसंबर महीने में जो है टमाटर की खेती करना है। तो किसान साथियों, अगर आप लोग नवंबर दिसंबर महीने में टमाटर के पौधे की ट्रांसप्लांटिंग करते हैं तो ट्रांसप्लांटिंग करने के 55 से 60 दिनों बाद आप लोगों को अपनी टमाटर की फसल में पहली हार्वेस्टिंग देखने को मिलेगी। उस समय आप लोगों को अपनी टमाटर की फसल से बेहतर उत्पादन के साथ-साथ बहुत ही जबरदस्त मंडी भाव देखने को मिलेगा और आप लोगों को इन टमाटर की फसलों से जो है मई जून महीने तक अच्छा खासा उत्पादन देखने को मिलेगा, जिससे आप लोग अपनी टमाटर की फसल में बहुत ही कम लागत लगाकर अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। उन्नत किस्मों की बात करें किसान साथियों तो आप लोग साहो बत्तीस इक्यावन जैसी वैरायटी का सिलेक्शन कर सकते हैं, यह बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इसके अलावा किसान साथियों आप लोग अपने एरिया के प्रचलित हाइब्रिड किस्मों का चुनाव कर सकते हैं। अब यहाँ पर सवाल आता है कि आखिर हम टमाटर की खेती कैसे करें नवंबर दिसंबर महीने में, जिससे बहुत ही कम लागत लगाकर अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। इसके लिए करना है आप लोगों को कुछ इस तरीके से कि पहले आप लोगों को अपने खेत की अच्छी तरीके से तैयारी करना है। आधा एकड़ का आधा एकड़ खेत तैयारी करने के बाद आप लोगों को आधा एकड़ खेत में 3 किलोग्राम जो है पालक का बीज खेत में फैलाकर जो है हल्का रोटावेटर से जो है वो मिला देना है। उसके बाद आप लोगों को जो स्क्रीन पे दिख रहा है कुछ इस तरीके से जो है वो बेड तैयार कर लेना है। बेड तैयार करने के बाद आप लोगों को जो है कुछ इस तरीके से, जिसे स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोगों को कुछ इस तरीके से जो है टमाटर के पौधे की ट्रांसप्लांटिंग कर देना है।
ट्रांसप्लांटिंग करने के बाद जब आप लोग देखेंगे कि 25 से 30 दिन बाद या 35 से 40 दिन के अंदर अंदर जो आप लोगों की पालक की फसल है उसकी हार्वेस्टिंग हो जाएगी और आप लोगों का उसी के सहारे जब कटिंग हम करेंगे तो उसी के सहारे जो है खेत का जो है निराई गुड़ाई भी हो जाएगा और आप लोगों का जो टमाटर का फसल है, ये जो आप लोग बेड देख पा रहे हैं, इसी बेड पर आप लोगों को जो है अपने टमाटर की फसल से उत्पादन भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोगों का खर्चा ये बच जाता है कि फसल में निराई गुड़ाई का पैसा बचेगा और जो आप लोग टमाटर की फसल से उत्पादन लेने के लिए उसमें झालर वगैरह लगाते हैं, मचान लगाते हैं, उसका खर्चा आप लोगों का बच जाएगा और आप लोग अपनी टमाटर की फसल में कम से कम लागत लगाकर अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। अब भाग दो में आप लोगों को जो है वो बैगन की खेती करना है। क्यों करना है किसान साथियों? अगर आप लोग बैगन की खेती जो है यानी बैगन के पौधे की ट्रांसप्लांटिंग नवंबर दिसंबर महीने में करते हैं तो जिस दिन से आप लोग पौध रोपाई करेंगे उसके अगले जो है 50 से 60 दिनों के अंदर अंदर आप लोगों को अपनी बैगन की फसल से पहली हार्वेस्टिंग देखने को मिलेगी और ये हार्वेस्टिंग जो है मई जून महीने तक लगातार देखने को मिलेगी, जिससे आप लोग अपनी बैगन की फसल में कम से कम लागत लगाकर अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। अगर उन्नत किस्मों की बात करें किसान साथियों तो आप लोग सैंग्रो 704 वैरायटी का सिलेक्शन कर सकते हैं, यह बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इसके अलावा किसान साथियों आप लोग बी एन आर दो सौ बारह यानी बी एन आर दो सौ अट्ठारह वैरायटी का भी सिलेक्शन कर सकते हैं, यह भी बहुत ही अच्छी वैरायटी। अब इसकी खेती आप लोगों को करना कैसे है तो ये तरीका आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा, इससे आप कम से कम लागत लगाकर अच्छा से अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को अपने खेत की अच्छे तरीके से तैयारी करना है। तैयारी करते समय ही आप लोगों को जो प्रति एकड़ के हिसाब से आप लोगों को छह किलोग्राम बीज लेना होता है, तो आप लोग यहाँ पर आधा एकड़ के हिसाब से तीन किलोग्राम जो है पालक अपने खेतों में बीज फैलाकर जो है रोटावेटर से जुताई कर दें। उसके बाद हफ्ता से दस दिन के बाद आप लोगों को जो है बैगन के पौधे की ट्रांसप्लांटिंग कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि जब तक पौधा लगकर तैयार होगा बैगन का, तब तक जो है पालक की फसल से हार्वेस्टिंग देखने को मिल जाएगी। यानी जब पालक का फसल जो है पैंतीस से चालीस दिन का तैयार होता है, उस समय आप लोगों का जो बैगन का पौधा जो है लग कर तैयार हो जाएगा। तो आप लोग पालक की फसल का कटाई करके अपनी बैगन के पौधे में निराई गुड़ाई करके जो है वो अगर आप लोग मिट्टी चढ़ा देते हैं तो आप लोगों की बैगन की फसल बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगी। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमने भी इस कुछ इस तरीके से जो है इस बार बैगन की खेती की हुई थी। तो किसान साथियों आप लोग कुछ इस तरीके से एक एकड़ खेत में नवंबर दिसंबर महीने में टमाटर, बैगन और पालक की खेती करके आने वाले समय में अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। लेकिन अब आप लोगों के मन में यहाँ पर एक सवाल और आ रहा होगा कि हम तो गर्मी के मौसम में गर्मी वाली सब्जियों की खेती करना चाह रहे थे, अगर हम इन फसलों की बिजाई कर लेते हैं तो हमारा खेत तो खाली हो नहीं पाएगा। तो इसके लिए आप लोगों को बी प्लान लेकर चलना पड़ेगा। ये ए प्लान था, अब आप लोगों को बी प्लान लेकर चलना पड़ेगा। आप लोग टमाटर और बैगन की खेती के जगह पर आधा आधा एकड़ में जो है वो फूल गोभी और पत्ता गोभी की खेती कर सकते हैं। अगर किसान साथियों, अगर आप लोग नवंबर के लास्ट सप्ताह तक अगर आप लोग अपने खेतों में आधा एकड़ खेत में जो है फूल गोभी और आधा एकड़ खेत में जो है पत्ता गोभी के पौधे की ट्रांसप्लांटिंग करते हैं तो आप लोगों का जो ये फसल है वो लगभग लगभग जो है फरवरी के प्रथम सप्ताह में जो है वो हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाएगा। और उस समय आप लोगों को अपनी पत्ता गोभी और फूल गोभी की फसल से बेहतर उत्पादन तो मिलेगा ही, साथ ही साथ उस उत्पादन का आप लोगों को अच्छा खासा मंडी भाव भी देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर आप लोग इस समय फूल गोभी और पत्ता गोभी के पौधे की ट्रांसप्लांटिंग करते हैं तो इस समय आप लोगों का जो पत्ता गोभी और फूल गोभी है वो लगभग लगभग पछेती खेती में आता है। आप इससे अच्छा खासा इसलिए मुनाफा कमा सकते हैं क्योंकि अगर आप लोग चाहे पत्ता गोभी या फूल गोभी अगर अपने खेतों में ट्रांसप्लांटिंग करने जाते हैं तो एक एकड़ खेत में लगभग लगभग जो है वह 18 से बीस हजार पौधे की ट्रांसप्लांटिंग की जाती है। हम अट्ठारह हजार ही मानकर चलते हैं। अगर आप लोगों का प्रति पौधा एक केजी का ही होता है, उसमें फूल लगता है जो वो एक केजी का ही होता है और एक केजी का दाम उस समय जो है पंद्रह से बीस रुपए किलो ही रहता है, तो भी आप लोग आधा एकड़ खेत में फूल गोभी की खेती करके कम से कम जो है एक लाख सत्तर हजार से लेकर दो लाख रुपए तक का इनकम जनरेट कर सकते हैं। उसी हिसाब से आप लोग पत्ता गोभी की फसल से लगभग लगभग एक लाख सत्तर हजार से लेकर दो लाख रुपए तक का इनकम जनरेट कर सकते हैं। और आप लोगों का जो फरवरी इसके दूसरे सप्ताह तक जो है आप लोगों का खेत भी खाली हो जाएगा और आप लोग गर्मी के सीजन में गर्मी वाली सब्जियों की खेती करके भी अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। अगर आप लोग नवंबर दिसंबर महीने में फूल गोभी और पत्ता गोभी की खेती भी नहीं करना चाहते हो तो इसके अलावा किसान साथियों आप लोग जो है मटर की पछेती बुआई करके अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। वो कब बुआई करना है तो आप लोगों को मटर की पछेती बुआई जो है वो नवंबर के लास्ट सप्ताह में जो है वो बुआई कर देना है। इस हिसाब से अगर आप लोग अच्छी वैरायटी का सिलेक्शन करते हैं तो फरवरी के प्रथम सप्ताह में जो है मटर की फसल से पहली हार्वेस्टिंग देखने को मिलेगी। उस समय मार्केट में ज्यादातर मटर की फसल रहेगी नहीं, जिससे आप लोगों की मटर की फसल से निकलने वाले उत्पादन का बहुत ही अच्छा खासा मंडी भाव देखने को मिलेगा और आप लोग अपनी मटर की फसल से अच्छा खासा इनकम जनरेट कर पाएंगे। पछेती मटर की खेती करने के साथ साथ किसान साथियों आप लोग अक्टूबर नवंबर महीने में अपने खेतों में जो है गर्मी में बोई जाने वाली सब्जियों की जैसे कद्दू, करेला, तोरी, नेनुआ इत्यादि खीरा की जो फसलें होती हैं उनकी अगेती नर्सरी तैयार करके मार्केट में सेल करके अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। वो कैसे? तो आप लोगों को अपने खेत में जो है छोटा सा हिस्सा लेना है, यानी 50 से 100 गज प्लॉट में जो है पॉलीथीन से जुगाड़ पॉली हाउस बनाना है और आप लोगों को छोटी छोटी गिलासियों के माध्यम से जो है अन्य बीजों की यानी जो कद्दू, करेला, तोरी, नेनुआ इत्यादि होती है उनके बीजों की आप लोगों को नर्सरी तैयार करनी है। नर्सरी आप लोगों को जो है दिसंबर के प्रथम सप्ताह में कर देनी है और ये लगभग लगभग 15 जनवरी तक आप लोगों का जो वो तैयार हो जाएगा। यानी सर्दियों के मौसम में ये कम से कम 35 से 40 दिन लगता है इसको तैयार होने में। तो आप लोग तैयार करके जो हम मार्केट में सेल करके अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। और अगेती जो सब्जियां होती हैं इनके पौधे की जो कीमत होती है, अगर आप लोग नर्सरी तैयार करके बेचते हैं तो आप लोगों को 5 से 10 रुपए प्रति पौधा देखने को मिल जाता है। तो आप लोग छोटे से एरिया में जुगाड़ पॉली हाउस बनाकर जो है नर्सरी का बिजनेस करके बहुत ही अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। किसान साथियों ये थी नवंबर दिसंबर महीने में 1 एकड़ का टॉप कृषि मॉडल, जिसके तहत यदि आप लोग इन सब्जी वर्गीय फसलों की बिजाई करते हैं तो आप लोग आने वाले दिनों में बहुत ही कम लागत लगाकर अपनी फसलों से अधिक से अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। उम्मीद कर रहे हैं वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो अन्य किसान भाइयों के हित में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसे ही Kheti Baadi से जुड़ी उपयोगी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।